सरदार निरंदर सिंकपूर्थी पुस्तक अंतरचात दा लेख है, बहस जारी है रुजे हुए ते स्यानी लोग बहस नहीं कर दे, क्योंकि उनाने अपना कम मुखोना हुंदे कम ते बहस दोमे नाल नाल नहीं चल सक दे कस्बियां जन्चोटे शेरां दे लोग कट बैस कर दे हैं नोकर ना होन करण उनांकोल बैस दा समान नहीं हुंदा गरीपते कटव सीलियाँ वळे लोग कुई बैस नहीं कर दे क्योंकि उनानु सब कुछ खुरीदली नकद पुगतान करना पेंदे उनानू पैसे वाली लोकावाँ उदारदिया, सुहूलता नहीं मिल दिया इस्तरियां दी बैस विच दिल्चस्पी नहीं हुन्-दी क्योंकि उना दे कार्शां बढ़ा हुन्-दे पुर्शादी मुकाबले इस्तरियान नाके वोल अपनी जिम्मेबारी नो वदेरे गंबीर तानलने बौन यहान सुगोना नो कामोवी वदेरे करना पेंदाए जिस दिन पुर्शादी छुटी होगे उस दिन इस्तरियान दा कम बद जंद है किसान दे कामता कदे मुक्दे नहीं, उसनों कमा पिछे इना दोडना पेंदा है कि उन्हों पता ही नहीं कि बैस की हुन दी है। किसान दोडना कडियां विचो पूरन पांत तार्मिक हुन दा है। सच्चे तार्मिक व्यक्ति वाले सारे गुण प्रेमी विच से जी आजन दे हैं। जदों प्यार विच बैस रंभ हो जाए ता मिलापवी सूली चड़न वाला कारज हो निबड़दा है। प्यार मनुक कोल केवल परिवारदारत समस्यामा सन जदों के अजोका मनुक सारे संसार नल बज्या होया है। संसार छोटा ते वदेरे सबंद थूंदा जारे है। जिन्दगी दियां सुहूलतावां खत्रे ते समस्यामा विवद गईया हान। साधियां लोडां विवद गईया हान। हुन सानु वदेरे व्यक्तियां दे संपर्क चौना पेंद है। सानु वदेरे सुचेत रेना पेंद है। साड़ी हित वदेरी वार, वदेरी थामां ते वदेरी व्यक्तिया नाल टकरों दे हन। सो बैस अपने हितांदी रख्या करन्दा एक पैंतड़ा है। पहला मनुख अपना विरोध हत्यारा नाल प्रक्तोंदा सी, फिर उसने गाणा ते गुसेनु वर्त्या ते आजकलू बैस दे पड़ाती है। विज्ञानने मनुख नूने खेडन ते विशलेशन दिविदी दित्ती है। जिस कारन मनुख हर वर्तारे नू प्रशंदी द्रिष्टी नल वेकद है। विज्ञानने ही सानू कदे वाद, विचार, परनालियां ते सिधांत दित्ती है। समेदे बीतर नल वाद ते सिधांत पुदेरी शक्ती शाली हो गई है। जदों के मनुख दिनों दिन निताना हुंदा जारे है। सिधांत जंगांत विरुद्धानू जनम देंदेहन जदों के हितांदा टकराओं मुकदमियादा रूप तार्दा जारे है। वहस, दलील, गालबात, मुलाकात, वार्तालाप, विचारवटांदरियाद सब्धा उदेश समझोता सर्वसम्ती ती सैम्ती उसारना हुंदै। प्रंतु इन सारियां विदियाने मनुख दियां समस्यामा सुलजान दी थां उसले परेशानिया पुजान्या है। स्वार्थ अते लालच चंगे वर्तारया नूवी तसियां विच बदल देंदे हैं। उदारन वजूं अज तक सी विद्यादी गुण ही गौण दे रही है। पर स्वार्थ अते लालच वस मनुख ने विद्यानू बिल्कुल उल्टे उदेशान ली वर्ते है। विद्यादी वर्तों न जायज नू जायज ते गल्थ नू सही सिद करन ले किती जा रही है बैस वेच विद्यादी वर्तों गुरुदिया नू गल्थ साबत करन वजों ही किती जान दिये इस ती वर्तों चूट नू सच साबत करन ले ते सच्चे व्यक्ति नूँ मूरक सिद करन लई, ते नफ्रद नमे टांग सिर्जन लई कीती जा रही है विद्याने मनुख नूँ शक्ती ते सोच दिती है पर मनुख ने कुद्रदा जो हाल कीत है उसाड़ी सब दे सामने है विद्यानल चगडे वदी हन के कटे हन पड़िया लिखिया व्यक्ति जदों कोई पैडा कम करदा है तो अपने पक विच अपनी ही परकारती सोच दा एक तरक संगत सिलसला उसार लन्दा है अजोके युग विच इमानदारी ते बही मानी दी हर बैस विच इमानदारी हारेगी अजोके युग विच बैस दी केवल दुरवर्तों ही हो रही है ते बैस दी आदतिक रोग बन गई है मनुखी रिष्टियां मिच इस्ता जैर कुल अनलाग पे है बहस जिन्दगी दी परवा विच रिष्टियां दी बन तर विच साचलब बन दी जदो जैद विच इक रुकावट बन दी जा रही है बहस नू फल्सफेदा नां दित्ता जा रही है बंद बंदे ही बैस कर दे हन ते बैस नल संसार बंद हुन्दा जान्दा है हंकार ते होमेतो बिना अग्यानता ते अविश्वास तो बिना बैस संभव नहीं हुंदे बहस करन वालियां तेरा वास्तव इच अपनियां दुचितियां संसियां ते पुले क्या अद्धी ही नुमेश लौंदिया हन इरखा साड़ा नफरताद बैस दियां अधार पावना महान हुन मनुखविच छुपे रेन दे इचा नहीं सोग वत तो वत थामां ते परगट होन दे इचा है ते बैस अपनी हाजर होन दा सुबूत देन दा एक टंग है अजोके योगविच बैस दी प्रविर्ति ये नी व्यापक होगी है के जो विशा बैस दे योग नहीं रहन दा ओ मनुखी दिल चस्पी दे योग भी नहीं रहन दा साड़ियां कई सब्बावा अदारियां ते कमेटियां दा कम ही बैस करना है हरे कजोके मनुख दी सोच विच स्वय विरोधी विचारां संसियां ते तौक लेयां दा एक पारी जलूस चल रहा है बैस नल दुजी तिर दी कही गल्ड दे गल्त अर्थ कड़न दी परविर्तित अंबल्वान हुई रही है इस नल वखरे में वद रही हैं विथाओं प्याल रही हैं विरोध पक्के ते पीड़े हु रही हैं ते हत्यारां प्रती मूँ वद रहा है हुन अपने विरोधी नू मार मुकाण बारे सोचना विश्व व्यापक वर्तारा हो गया है किसे पीड जां हत्यार बंद व्यक्ती जां पुलिस नाल बैस संबब नहीं होंदी क्योंकि ये सारे तर्क ही दुरवर्तों कर दे हैं ये जानना बड़ा जुरूरी है कि शान्ती खुशाली ते सैमतियाद बंदूक जोर जां शक्ती नाल नहीं असूल समझते स्यानपनाल ही होंदी है आते इसे नाल ही आएगी अंजान अंटुरे रहां दी अक्खा बन के लाई दौड किसे मंजिल ते नहीं पहुंच दी बिना उदेश दे बैस कोई निर्ना नहीं सिर्ज दी केवल बैस ले किती बैस जाँ पहले ही निर्ना लेके किती बैस जाँ पक पाती होके किती बैस जाँ वरोधिन उहराउन जा निमा वखौन दे रादे नल किती बैस समवारदी कुछ नहीं पर वगारदी सब कुछ है बहस दिविदी मानव जाती दी एक महान प्राप्ती है जिस विच तर्क वितर्क उपरंत सर्व सम्ती नल निर्ना की ताजन्द है परजया हो नी रहा इसे करके बहस बदनाम है जे मैंसी कीटनिये पुजारी अरजीनवी साथ सिर्ज लै हन उइज बैसी वियजों के युगदा एक वरता रहा हन अदालता मिच असी वकीलानू इसे उदेशली वरता दे हन इक वरी एक बैस विच पाग लेंड ली एक तिर ने एक बैस ये नूँ इतला देती ते क्या के त्यारी करके रख्यो तो उने क्या मैं होने त्यार है मैं की त्यारी करनी है मैं तो उना दा विरोध करना है त्यारी ता हो करनगे मैंनों किसे त्यारी दी लोड नहीं जिमें आलस जियूंदे बंदे नू दफना दिन्दे इमें बैस सब परकार देस बंदां ते रिष्टियां विच विगाड पूंदी है इस ताई अर्थ बिल्कुल नहीं कि बैस ना कीती जावे सब्गों एह है कि बैस सैम्ती दी पावना ते मिलवर्तन दे उदेश नल कीती जावे सब्गों एह है पर वास्त विच हुंदा एह है कि अपना तर्क पेश करन दी काल वे चसी दूजी ते पनू सून देई नहीं कानून, थाणे, अदाल्थ, जला अद, मनुखदी, जहालत ते मुरक्ता विच उपजियां सनस्था वहान सही अर्थाँ विच सुमाजो दो उन्ती करेगा जदो साडियाँ अदालताँ थाणियाँ ते जिला नलों साडियाँ लाइबरेरियाँ वडियाँ ते वदेरे हुण गियाँ जिते ही मालादियां सिखरां जई मत्थी हवावां जई सूखम विचार लम्मी बौधिक उडान सुमुंदरां जई विशाल हिरदे ती सूरज जई उदार तकणी वाले मनुख खुस रंगे तरम विच बैस दा कोई स्थान नहीं इसे करके तरमा नुँ उसारन दा काम पैगंबरां दे जिम्में लगाए बाजशाहां जा जरनेलां दे नहीं तरम नुँ फैलाउन दा काम इस्तरियां ने कीता है जदो के पुर्शाने तार्मेक नफरता ही फैलाईया हन पुर्श कामतन दे सर्ज दे हन इस्तरि सब्याचार नु उसार दी है पैगंबर मानुव जाती दा सांजा सरमाया हुन दे हन पैगंबरा नल बैस या नहीं जा सकदा उना दी शरन वी चाजान नल सब प्रशन पिछे रह जान दे हन स्यान पनाल ना कोई प्रशन पुछे आ जा सकदा ना इस नाल कोई बैस संबब हुन दी है स्यान पो सो वस्था नु केंदी हन जिस विच सब प्रशन ते सारियां बैसा शांत हो जान दी हन प्रशन अग्यानता विच्छों ही उपजदे हन जो जानदा है वो कोई प्रशन नहीं पुछेगा हर संत द्वाले पापियां दी पीड जरूरी है जियों जियों शर्दा लुआं दी गिनती फैल दी जानदी है त्यों त्यों संत सुंगडदा जानद है इक वारी एक संत दे द्वाले जदो पीड जुड़ गई ता उसने किहा हून तक मैं परमात्मा नालसां तुसी आके मैंनों इकल्यां कर देता है बैस मनुखनों इकल्यां करके उसनों निताना कर देंदी है अजोके युग विच मनुख ओदों साव परतीत हुन दै जदों अपनियां सारियां चालां चल चुक्या हुन दै ते अपने सारे तर्क वितर्क वर्त चुक्या हुन दै नुक्स कड़न दी आदत अभिमान विचो उपजदी है नुक्स सविकार करना निमर्तादा प्रक्टावा है अपने ग्वांडी नल चंगे विहारते सुखावे सबंदा तो बिना असी सुखी नहीं हो सकते जेडे द्रख्त हनेरी नल सैमत होके चुल दे हन वो बचे रन दे हन उखडदे उई हन जडे हनेरी नल बैस दे हन हर किसे कोल बोलन बैसन लेई वक्त है पर चुपरेन लेई ही समा नहीं है असीस करके बुली जान देयां ता जो सोचन तो बचे रहे अपने विरोधी नल बैसन वाले मूरक ते ड्रपोक ता तो अनू कई मिल जानगे पर उसनल सैमत होन वाले स्याने ते बहादर विरले ही मिलनगे बैस अकसर किरना दी पावना तो प्रेरत हुन दे है किरना ओ जंग है जिस विच मौत दे शैतानी तमा के गूंज दे हन जे किरना जा विरोधता ही नहीं ता बैस के में संभव होईगी बैस बननी हुई बेडी दी ते सैमती चल्दी बेडी दी परतीक है वेख्या गया कि साचनिय जे तसमेवी नी बनने हुन दे कि बैस दा चूट सारे संसार दा चक्कर लाके मुडवी हों दे दलेरी सैमत होन लेई चाहिदी है बैस करनली नहीं जांग ता कोई भी अरंब कर सकता है औखा काम ता बैस जांग विच्चों कोई उसारू नतीज्या उपजाणा है किसे मुल्वान लापता एक जा महत्तपूरन वस्त जांवरतारे से बन्दी बैस संभव नहीं हुन दी बैस सदा निगूणिया वस्ता ते निरर्थक वरतारें सबंदी ही हुन दी है कैया दी योगता विरोता विच ही चमक दी है मेरे एक मित्तर हन वो जिस दे पक विच बैस दी हनो ठक जांदा पर वो अड़े रेंदी है इक वरी होना ने मैंनू दसिया अगले हफते कोई चगडा नहीं हो सकदा क्योंकि मैं बार जा रहा हूँ असी प्यार ना लोना नू चगडा सिंग सिधांती केंदे है सारे संसार दी एक समस्या है उसता ना मनुख है जदो मनुख दा इखलाकी पक कमजोर हो जांदा है ता उसती पाशा कोडी ती सक्त हो जांदी है कोई वी व्यक्ति अपनियां काटांदा जिकर नहीं सुन सकदा जदो बैस हुन दी है ता हर तेर अपने पक विच दलील उसार लेंदी है दलील दलील हुंदी है जरूरी नहीं के सच भी हुए इक वरी दो व्यक्तिक बैस कर रहे सन के कराट नल दरिया चल दा है जा दरिया नल कराट चल दा है इक काम व्यक्ति कहेगा मैं समुंदर नुवेख्या पर दलील बाज सिद्ध करेगा कि समुंदर ने मैं नुवेख्या बैस करन वाले पठाना वांग हर वेले खेबड़ देरं देहान मेरी तारना के पंजाबी बूली कोल बैस वाले शब्दावली नहीं है साड़े कोल शर्दात्मक शब्दावली है लडन पिडन वाले शब्दावली है पर बैस वाले तरक विदरक वाले शब्दावली नहीं है साड़ियां सारियां पार्थी पाशवां दी अज illumine अजैी ही इस्थिती है साड़ यूग विच किसे भी खेतर विच दो व्यक्तियां दा राल के रेना जा सैमत होना संभव नहीं रया उन्ता वी क्या जांदा कि जे किसे था दो व्यक्ति इको तरानल सोचदे हन तेदार्थ है कि इक फालतु है जेडियां इस्तरियां पुर्ष खेतरां विच परवेश कर गईया है उना विच भी बैसन दी आदत बलवान हो रही है जे बैस ता अधार तरक होए ता गल ने बढ़ जान दी है पर बैस दी आदार अकसर पक पात हुन दी है जेडि किसे तरकनू नहीं मन दे ते बैस निरंतर जारी रहन दी है फाज जदों कोई फैसला कर लहन दी है तो बैस जा प्रशनान जा संसियान जा तोकलियां तो मुक्त हो जान दी है उना सारा बल उस फैसले नू अमल विच ले आउनों ते लगदा है फैसले उपरंत फॉज पूरन प्रस्पर सैमती नल जुड़ दी है सैमती स्वैविश्वास शक्ती ते सैंशीलता रलके सुंदरता ते सोज सिर्ज दे हन सुंदर चेरे दी रोशन दिमाग दी बैस लाजवाग हुन दी है किसे नू उपदेश देन तो पहला जिन्दगी विच वड़े काटे बरदाश्ट किते हुने चाहिदे हन शान्ती ते तसलीच जोर नल नहीं ती रजनल मिल दी है जदों तुसी सैमत हुन देओ तो अनू अपने हलके फुलके हुनदा एसास होईगा जदों के बैस कर दियां दोश थप दियां तों ता लोनियां सब कुछ पाराती बोजल लगेगा वेख्या गया है कि जनात उसी डर दियां उना नलसी बैस काट कर दियां क्योंकि जनात उसी डर दियां वो अपने असली आकारतों वड़े परतीत हुन दियां पिंजरे दे शेर नालों जंगल विच को मदा शेर वड़ा प्रतीत हुन्दा है असी पिंजरे दे शेर तो नहीं डर दे क्योंकि सानोस तो कोई खत्रा नहीं हुन्दा इवें सिवा मुक्त व्यक्ति पदवी उते लगे व्यक्ति नलों सुंगडिया परतीत हुँदे अपने तो निविया नाल्वी असी बयास नहीं कर दे बयास दे असी हो थे ते उना नालियां जिते साड़े हित पृढ दे हन जेड़े साड़ा नुकसान कर सकदे हूं उना नलसी नहीं बैस दे जदों दर्द असे हो जावे तम नुक बिहोश हो जान दे इवें जदो बैस असे हो जावे ता साड़े उदासी ते निराशा पर्स जान दे पसर जान दिया, ते अंदर विरोध साड़े ते बदले दी पावना तुख दी रहन दिया, जिसनू बहस दा रोग लग जाए, वो अपने करांदे जिया नाल ही मोर्चाला लन दे, मुसीबत ओदों दुख बन जान दिया, जदों सी उस विच्चूं कुझ सिख दे नहीं, कई केंदे हन के जीवन एक पुझारत है, अते बैस उसनू समझन दाईको प्राला है, पर विचारां दी पंड चुक करना लसी चलाकता हो जान देया, स्याने नहीं हंदे, केंदे हन जे तुसी बैस होगे नहीं, ता लोग तो अनुपोल जानगी, मीटिंगां, सेमिनार आद वि जित्ते किद्रे भी कबजेदी पावना होएगी, उत्ते बैस, हिंसा, मारतार, लडाईती मुकदमे वी होँगे, कबजेदी पावना जीवन प्रती साड़े समुच्चे द्रिष्टी को नुविगार देंदी है, इक वरी रस्ता पुल गईक कारवाले ने रस्ते ते एक आजडियां जा कारीगरां वांग बहुत कुछ जानन या बैसन दी लोड नहीं होंदे, बैसन दा बहुता काम अक्सर तन खादे शर दालू जा वेले राजसिया गुही कर दे हैं, संसार वेच कोई वी व्यक्तिय जया नहीं, जिसने अपने जीवन वेच प्रापत किते सारे जाननों वर्त्या हुए, बैस करनवाले लोग अक्सर गंबीर होके अपने स्याने ते विशेश उन दा परमसिर्ज दे हन, गंबीरता जोके युगदा एक रोग है, साडे तरम वी इस रोग तो पीड़ थान, कोई तरम सानों हसन दिया गया नहीं देंदा, बैस करनवाले ग गंबीरता उत्ते जोर देंदे हन, जदों के गल्ला उसारियां हासो हेनियां कर दे हन, जे गंबीर विशेश उन दा परम टुट जानते, तो एक सदार्ण वियक्ती पर तीथ होन लग पनते, सदार्ण वियक्ती बैस नहीं कर दे, तो अडे जा मेरे चाओन नल कोई बैस मु पुष्टियां दे पुल तो फान दे ओन नाल नहीं टूट दे पर बैसन नाल इसे जी टूट जान दे हन। तुट्टे होई पुलां तों कोई आवाजाई नहीं लंग दे। तानुवाद। सरदार निरंदर सिंक पूर्दी पुस्तक अंतरचात दा लेक है। तुट्टे होई पुलां तों आवाजाई नहीं लंग दे। जेडियां चीजां जिन्दगी दा अनंद देंदियां हन। वो चीजां नहीं हुन दियां। अनन्द दुख थे सुख दी सोजी थे प्राप्ति चीजह विच किरके नहीं रिष्ट्दय विच रच मिच की मिल दी है सारा संसार मनुख नू दुखी थे परेशान करन्च रुज्य होया है रिष्ट्व टा लहां जिनाना अल असी सारे जक्त दे वारसें दे हैं संसार ता कम सानू उदा सुप्राम ते निराश करना है रिष्टियां राई असिये ना मारू शक्तियां दे सनमुख हुंदे हुई वी जियों दे रेन दाव पुराला कर दे है निर्सन दे कई रिष्टि मौत नलवी वदेरी बोजल दे प्यान खो निबड़ दे हान दुखानू समझे बिना ना सुख दी समझाओं दे नाई प्राप्ति हुंदे दुखान तो बचन लई ते सुख दी प्राप्ति ले मनुख प्यार करदा है ते प्यार दे रिष्टे ते वातावर नू सदीवी बनाओं लई उव्या करदा है व्या उपरांत दुख लबबन दी लोड नहीं पैंदी पर इच्छा ते यतन सदा सुख प्राप्ति दा हुंदे इकल्ले जा छड़े आदमी जा इकल्ली इस्तरी दी सुतंतरता समाजली हनेर गर्दी है इकल्ला व्यक्ति इतबारी नहीं हुंदा उसनों सारे होर होर नजरानाल वेख दी हन अजय व्यक्ति नाल बहुती गलबात नहीं किती जा सकती अजया व्यक्ति बहुती अंगलां करवी नी सकता अजया व्यक्ति पर्चंडू दासी ते तीबर अकेमे विच विचरता है अजया व्यक्ति ना संतुलत सोजदातार नी हुंदे नाई उदे विहार विच एक सुर्ता जा एक सार्ता दे गुण हुंदे हन अजय व्यक्ति ले टुरियां दी मौत वदेरे पैदा पैदा एक ते विपचारदा फ़ल परती थुन्दी है मनुख इकले रेन ले नहीं बनिया आम सदारन मनुख इकल तो डर्दा है जदो के कवियां ले ते कलाकारां ले इकल्यां होना एक मजबूरी है कविते कलाकार दिसदी दुनियां दे नहीं कल्पित संसार देवासी होन दे हन रिष्टे अनेका परकार दे हन पर जेडे रिष्टे महत्तपूरन हन ते जेडे साडव देरे ज्यान खेच दे हन ते जेडे सानूब देरे खेच पौन दे हन उना विच एक तेर पुर्ष ते दूजी तेर इस्तरी हुंदी है नार्ते मादा दा रिष्टा कुदरत ने निर्दारत किता हुय है जदो के समाज ने इस रिष्टे नू अनेका रूप देके इस रिष्टे नू नेमबद किता हुय है अनेक का अनेक रिष्टियां विचों प्रेमी प्रेम का दा आपसी रिष्टा ती पती पतनी दा प्रस्पर रिष्टा समाज तरम सब्याचार ते साहित विच वदेरे चर्चा दा कारण बणिया है इस्त्री नल सबंधत हर रिष्टे वेच रिष्टे नू बणाई रखनली पुर्ष दे मुकाबले इस्त्री नू देरे त्याग कुभानी यतनती मेनत करनी पेंदी है हर इस्तरी दो करांच जनम लेंदी है पिता दे कार दे पती दे कार इस्तरी दो करांदी आसरे नल पल दी है तो दो करांदा सहारा बन दी है उदियां दो जाना हुंदी हैं दो दिल हुंदी हैं चम्बे विच्चों विच्डी कूंच, बाबल दे मेला विच्च परदेस्सन हो, गुडियां पटोलियां तो मन पुट के, सक्खियां से हेलियां, वीरा पैना तो विच्चड के रूंदी करलोंदी, डूली विच्च बै, आस निरास विच्च वंडी हुई रिष्ट्यां दा एक नमासन सारू सारनली, सुख दी आस विच्च दुख पल्ले बन दी, लम्मी मन्जिलोते निके निके थिड़क दे कदमानाल होली होली चल दी, पुर्ष देना अनकते खान्दाननू जियोंदेते चल दे रखनली, रिष्ट्यां विच्च उल्जदी कुवाच जान्दी ह हर इस्तरी दी इही होनी है, पुर्ष की जाने के उसनाल रिष्टा गंडनली इस्तरी नू संसियां, तौकलेयां, तांगां, त्यों में दानियां, केडियां, पीडियां, गलियां चु लंगणा पेंदे, कुदरतनी मनुखी नसल नू चल दे रखनली इस्तरी नू पतनी प्रथा है, वो समाज ना केवल निर्बल हुन्दै, सबों पिछां के चूवी हुन्दै, अजय समाज विच कोई बड़ी प्राप्ति वी संभव नहीं हुन्दै, अजय समाज कुछ भी नमा नहीं सेर्ज सकते, कुछ भी नमा अजय समाज विच नहीं वापर्दा, जि जदो मनुख विच सरीरक लालसा परबल हुंदी है, उदो ही समाज मनुख नू व्यादियां सों खान लेकेंदा है। सरीरक लालसा नू रोकन नलों सों खाना सोखा हुंदे है। ते समाज सों खान वले दी परशंसा भी करदे है। सो मनों को व्यादे रिष्टे विच बने जानली से जी तियार हो जन्द है। प्रेमी प्रेम का अपने आपने आपनू पती पत्नी नलों विवदेरे कस के बज्जे हुई मैसूस कर दे हैं। सा सौखा लेनली यो व्याली तांग दे हैं। इक दुजे दी जम्यवारी चुकण सदा सुखामा अन्बभ हुँदै। प्रेमी याणू पती पत्नी दे मुकाबले खत्रे विवदेरे हुँदै हैं। इक दुजे दे अकेमी दा डर विवदेरे हुँदै। उनना दी बना वेच इक दूझे दे गुवाज जान दा पै विववदेरे हुन दे। उननन दियान चिन्तामा विवदेरे हुं दिया हन प्रेमियानी प्रतीत हुन दे जमे समाझ नूँ उना बलते आंधेन तोसे वाई हूर कोई कामीने। सगों प्रेमी प्रेम का व्यादे रिष्टेच बज जान्दे हन, ता समाज उना प्रती अवेसला हो जान्दे है, व्या नल प्रेम काटदा वद्धानी, प्रेम दी किसम बदल जान्दी है, किसे नू सदाले सविकार करना मुश्कली नहीं असंभव भी है, व्या ही इस मुश् इज जित के अवेशले अवेशले होई जावे नित नित दे वाखफ जानकारनी पती-पतनी कोई संकत कोई दुरकस्ट ना कोई विमारी अब आपसी रिष्टे परती मुड़ सुचित करदिन दी है मन्जे दी चूल टिली हो जान दी है चात चोन लाग पेंदी है पांडे पुराने परती तोन लाग पेंदी हैं कपड़यां दा फैशन बदल जानता है रिश्टया नाल भी इमय इवापड़ रिश्टय दिया दोहां ते रांदियां रुचियां दा इको जया हुना ना केवल असंभव है सो गोई चंगा भी नहीं पे नतानू सतकार नल परवान करनाल हर रिष्टा मजबूत हुन दा व्या प्रेम ते मित्तरता दा सूमेल है ये गर्मी ते सर्दी दा बसांत ते पचर दा विचकारला मौसम है ये ये थार्त ते सुपने दी विचकारली स्थिती है जो बंदा लंग जाना कोई दुरकटना नहीं इकठेयां बुड़े होन दान बब बुड़ा पे विच आपसी रिष्टे दे निगनू वदा दन्दा है जिथे रिष्टा निगा होवे उथे ओकडा उपजदियां ही नहीं रिष्टे दा निग मुश्किलां दियां गंडा घोल दन्दै सारे रिष्टे ना उदेश मुश्किलां विरुद संजा मूर्चा उसारना होंदै व्या सुखी होन दा रिष्टा जा रापा में नहीं पर इस रिष्टे विच दुख कट दुखदाई हो जन्दी हैं प्रेम विच डुब्बे व्यक्ति व्या तो असाधारन सुखांदी आस करदे हैं जदो के अजय सुखांदी कोई होंद भी नहीं हुंदे फिल्मां विच प्रेमियां दे चगडे चुमनानाल मुक जांदे हैं नावलां विच प्रेमी ते प्रेम का सदा जुवान ते सुन्दर हुंदे हैं पर फिल्मां वालियां सेर गाहां जीवन विच किदरे विखाई नहीं दें दियां इस्त्री जीवन दी व्या तक चंता कर दियां जदो के पुर्ष जीवन दी व्या उपरंत चेंता करदा है। पामे इना दी चाल वक्री हुन दी है, पर राई को हुन दा है। इकल्ला व्यक्ती प्रेश्ट दे विपचारी हुजन दा है। ओ के वल स्रीरिक पदर ते ही जून दा है। ओ कोई डूंगा सदीवी ते निगा रिष्टा नी उसार सकदा। जे उस्वेचे योगता हुन दी, ता उने व्या करवाले हुनांसी। व्या उपरंत इस्तरी नमे रिष्टे प्रती हुंगारा पर दी हुई। अपने विहार नल केंदी है। तेरा व देरे ते थोड़ा जे अपना सुख जौन दिया। तेरे बिना पैदा नहीं जिगरा जियोन दा। चल सारे दुख मेरी चोड़ी पादे, ते आप होडा हो जा। जदों कदे उदास होवांगी, तेरे मुड़े ते सिर रख रोल लवांगी। अपनी जान दी कुझी, अज में तेनू सौप दिया। बादशाहत की हुंदी है, कैन नू जो भी अपना है, दों हथी तेरे तो लुटा देता है। हर लहर दा हशर टुटना है। जेड़े रिष्टे बहुत पक्के हुंदे हैं, नोनानू मौत निखेड देंदी है। रिष्टा कोई भी हुवी, वोदा टुटना दुखदाई हुंदा है। बाकी सारे रिष्टे सानू समाज तो मिल दे हैं, जोदों के मुहबद दा रिष्टा असी आप उसार दी हैं। इस रिष्टे दी देहली जोते अखर कंब जान्दी हैं, बोल संग जान्दी हैं, कदम रुक जान्दी हैं, नजर चोक जान्दी हैं, साव खड जान्दा हैं, चुनी टिल्क जान्दी हैं, डोरी खोल जान्दी हैं, अपने निके जे करदा सुपना जाग पेंदा हैं, प्या जो अपना गंदा है वो ही सब तो वदस्तों दा है किसे दा बुलियां विच मुस्क्रोना अखिया नल परमोना सुपनियां विच गेडे लोना किसे ले तडपना किसे नल असमानी पींग पोना ते हुलारा अंबर तक लेना आद प्यार दे रिष्टे दे सांजे अन्बव हान खुशी नू लबण निकल पवता खुशी किदरे वी ने लबदे मोहबबत विच वी ने लबदे लोनिया मोहबता ते सोना गुडिया नेंदा प्यार दी दुनिया विच कदाचित संबब ने जेडे समुंदरा नू डीक केती हाईरय जान वो आशिक हुन दे हान जेडे चश्मिया दे किनारे पोज जान जिनाने बूद वेच समुंदर डिगदा वेख्या होवे वो मोहबबत नू हस के याद ने कर सकते जेडे इश्क दे रिष्टे नू खटी समझ दे हान वो हो दो टकेयां दी आदमी अद्धे अद्धे टकेती विक जान दी हान वो की जानन सुर्मई नेनांदा जादू हर मौज नू बेशुमार पीडां दी हजूं विचुं गुजरना पेंदे मौभब दा रिष्टा जिनने इमत्यान लेंदे हुर कोई रिष्टा इननी अजमायश नहीं करदा आश्की जित दा रिष्टा नहीं इहार दा रिष्टा है आशिक दा नित हाराहण देहान जदों किसी आशिक दी अर्थी निकल दी हैता सुनान वालयानों सुनाई दन्द है मेरी खात्र इन नहीं करयो मेरी खात्र कुछ ना करयो होर किसे जनम मैंनी पैना पोगत ले आई कुवार विच सारा लेना देना तकदीर त साथी सोपन सी तद बीरां साथो ना हुईया असी वी प्यार दी हाद से दी तार ते गुवाचियां खुशियां देटी काने लब दे रहे असी आप भी एक दुझे नाल निया नहीं कीता प्यार दा मुहबबत ते इश्क दा रिष्टा अत्यांत ती बरहून करन स्तोंदा वद्द है ते सुख कट दन्द है प्रेमी आम करके दूरी दा शिक्वा कर दे हन पर की उनानू नेडता विचो सुख मिल दै प्यार दी निगी कडी अचोपले लंग जन दी है परे हुए रिष्टियां विच कुझ अजयां वापर जन दै के विच्छडन विड़े खाली थी खामोश होके थी परवता जिड़ा जिगरा करके विच्छड जाई दै मोहब्ब दे रंग लब दे लब दे आप गवाच जाई दै मुडन वाले दी पिट दूर तक दिस्ती रहन दी है वक्त दे बीतर नल, मणक नल तुरंदी गल ते सब कुझ लुटा देन दे दम गजे फिक्के पैजन दे है आप वो अपने कर दियां बेबसियां ते मजबूरियां मनुख नू दबोच लेंदी है मौसम वां कोई वी रिष्टा एक सार नहीं रहन दा जो दो मनुख बीते हुए जीवन ते दार्शनिक अक नल पिछल चात मारता है ता उदास हो जन दा क्योंकि मनुख थे समाज दा रिष्टा उसनों सुखावा परतीत नहीं हुन दा हर समाज प्रेमियां वक्रेटांग नल स्तौंदा है समाज इनी शक्तिशाली हो गई हन के ना नाल कोई वी मनुख सुखावा रिष्टा नहीं उसार सकदा समाज सदा स्थिर्ता उते बल देंदा है जोदो के मनुख परिवर्तन लें तांगदा है विद्यादा उदेश मनुख नू जगावना है पर समाज जागे होई मनुख नू परवान नहीं करदा सो स्थिर्समाज ते परवर्तन शील व्यक्ति इक दूजे नू परवान नहीं हुन दे एस्थिती हिंसा ते गडबड नू जनम देंदी है जे हो जे असी अंदरो हुन देयां उहो जे रूप समाज तार लेंदे हिंसा नफरत साड़ा इर्खा विरोध आद साड़े अंदर लेदा बारला परगटावा हुन दे साड़े आपसी रिष्टे लालच ते स्वार्थ दे रिष्टे हम जे करे रिष्टे प्यार उते अदारत हुन दे ता समाज विच सद पावना हम दर दी सने सहयोग दे शांती दा वातावर्ण हुन दा लालच ते स्वार्थ नू दूझे नू नीमा वकौन दी बिर्थी सिर्ज दी हन इस बिर्थी नल नफरत फैल दी है नफरत दी ये पावना सानू अपने कार दी उच्ची चारदवारी उसारन ग्रिल्ला ते पारे गेट लाउन ते करानू मुर्चियां विच बदलन लई प्रेर दी है असी रिष्टे इसलिए उसार दियां तान जो दूझे यां दी नफरत दा मुकाबला कर सकी है ते जड़े साड़े लाल चते स्वार्थ पूर्थी विच रुकावट हन उनानू परपूर नफरत कर सकी है जिस ते देल विच प्यार है उसनू कोई रिष्टाव सारन दी लोड नहीं जिस संसार समाज जां व्यक्ती नव असी नफरत कर देयां उसे तो सानू प्यायती खत्रा मैसू सुन दे इही पावना सानू दूझे नाल रिष्टाव सार के अपने शक्तिव दौन देरा पूंदी है संसार साड़ी होंद उनू में टौन ते तुलया हुया है पर असी व्याराई बच्चे प्यादा करके उना राई अपने अमर होंदा उपराला कर देयां समाज नल व्यक्तिदा रिष्टा सुखामा नहीं हो सक्दा समाज निगर रहा है ये केवल निगर ही सक्दा है ये हजारां सालां तु निगर रहा है संसार दे किसे भी समाज विच पिछले हजार साला मेंच इक वार भी किदरे जिकर नहीं हुया कि समाज विच विकास वाप पर रहा है चर्चा समाज दे सदा निगरन दी ही हुई है इस साजा बुद्ध जां हजरत महमाज जा नानक समाज दे विरोध विच उबर के ही स्थापत हुई है व्यक्ति विच सुद्रन दी यां संभावना महान जोदों वी सुद्रन गे व्यक्ति ही सुद्रन गे समाज दे सुद्रन दी नाक दे संभावना सी ते नाक दे हुएगे समाज वांगी फलसफे विचारतारमा से दांत तरमाद विखननू पामे ए लोकानू जोड़ दे हन पर वास्तवेचे नफरत फेलाउं दे हन इना दे अदार ते उसरे रिष्टे नफरत दे वातावर नू गुड़ा कर दे हन निराशा दे इस वातावर न विच व्यादा पती पतनी दा रिष्टा ही आस्तीक किर्न विखाई देंद है इस रिष्टे नू इस तरी नू नहीं सेना पया राद दे हनेरे विच सिदार थदा नसके जाना वी उस दे एक निर्बलता सी उ आप कमजोर सी पर अपने कमजोरी मनन दे था उने पतनी दे उदे बच्चे नू रुकावटां दे दिरिष्टी नाल ही वेक्या नर सब्यता हिंसा जंग हंकार तिस राजनीती विच गर्क रही है अजोका पुर्ष व्याते परवार दे विरूद विच विचर रहा है इस तरियां ते जीवन दा बोज वद रहा है व्याते परवारिक रिष्टियां सबंदिये जानना बड़ा ज़रूरी है के पूरंता कदे ना प्रापत हुई है ना ही कदे हो सकदी है इस सोजी विच्चों ही समझोते दी बिर्ती उपजदी है इस तरी ते पूर्ष वखरियां सोच्चा अंद्रिष्टी कोना ते पाव नवांदे आम्मो सामने के नारियां ते खलोते हुई हन ते तैरना किसे नुभी नहीं आउदा इस तरी दा सुबा प्रेम मुख है जदोंके पूर्ष बारली दुनिया नल बज्जा होया है जे दों में वखरे वखरे सिदांता नल जुड़े होई होन तब पूर्ष कार त्याग देवेगा सिदांत नहीं चड़ेगा जदोंके इस तरी परिवार ते व्या बढ़ाई रखन लई सिदांत त्याग देगी, कार नहीं चड़ेगी इस तरी पूर्ष दों हां दी पहल दूज वखरी वखरी होन दी है व्यापा में किन्ने चामानाल कीता जावे इस तरी पूर्ष दे सुबा वेच वखरे मां बणिया रहन दे वो एक दूजे दे पूरी तरा मुष्कल नाली मेच आओं दे है पहली याँ रात्तां दी होमारी वेच इस्तरी दे पूर्ष दों है अपनिया सारिया मुष्कलां पोल जान दे है पूर्ष अपने मित्रानों कामतन देनों पोल जान दे इस्तरी अपनिये निजी रुचियानू पोल जांदी है। दोहानू लगदये प्रेम ने उनानू परला दते ह। हॉली हॉली उनानू अपने आले द्वाले होर लोक विखाई देन लगपेंदी ह। पॉर्शनू अपने कामयाद आओन लगपेंदी ह। कई इना मुढले दिना विची ठाक जान्दे हैं, कई वापसी मुढ जान्दे हैं, कई ओपुरे ओपुरे सने नल्चाट लंगाई जान्दे हैं, दो में नफे नुकसान दा हिसाब लोण लग पेन्दे हैं, जिना समाजा मिच तलाग सौके हन, उथे सैन शीलता दी काठ है, ज जहे समाजा मिच व्यानु दुख सुख वंडौन दै अफसर वजो नहीं ले आ जान दै। जहे समाजा मिच पती-पतनी पहले ही मतपेद नल वक्खो जान दै हन। व्यादी एक जया रिष्टा है जो समेदे बितनल पक्का हुंदा जान दै। बाकी सारे रिष्टे समेद अल अपनी चमक गुआ दिन दै हन। पर हुन व्यादी रिष्टे वी तिड़कन लग पाई हन। अजो के समाज विच किसे भी पद्दर हुते किसे भी दो व्यक्तियां दा किसे परकार दी सुखामे रिष्टे विच विचरना मुश्किल हुंदा जा रहे हैं। रिष्टे यां दे सारे पुल तुट दे जा रहे हैं ते मनुखा मिच सांज मुक दी जा रहे हैं। जोके मनुख दी पटकर निरंतर वद रही है, सुखामे ते मिलवर्तन वड़े रिष्टियां तो बिना, मनुख दी हर प्राप्ती उसनों निराश करेगी, निराश मनुख सुखामे समाज दा निर्मान नहीं कर सकदे, धन्वाद सर्दार नरिंदर सिंग कपूर्दी पुस्तक अंतरचात दा लेख है, तानवाद दे हुलारेविच समाज तो सानू जो कुछ मिलदा है, उसाड़ी योगता तो हमेशा वदेरे हुनदे, पर तानवाद करन दी समरथा ना होन कारण, असी अपनियां प्राप्तियां तो संतोष्ट नहीं हुनदे जो कुछ समाज तो प्रापत होया है, जे उदे योग बनन दा यतन करोगे, तक कदी ठकोगे नहीं जे तुसी अपने आले द्वालेनू तानवाद दी नजरनाल विखोगे, तक कदी निराश नहीं होगे तानवाद कुछ प्रापत कर लेन दा परमाण होंदे, जेवे मुस्कराट किसे नूँ पछान लेन दा सुबूत होंदी है, जेवे हासा किसे गल्दे समझ आजान दा एलान होंदे तानवाद दी पावना हर चीज नू सुन्दर बणा देंदे, जदो के लापरवाई दा पाव हर महत्त पूरण चीज जाम वर्तारे नू अर्थेन कर देंदे रब संसार प्रती लापरवा होई नहीं सकता, सारे तरम रब प्रती तानवाद दी पावनाद प्रग्टावा हन किसेने क्या सी तुसी ही रबनू प्यार करो तुसी रबनू प्यार ना करो तुसी रब दाता अनुवाद ना करो सगो अजय बनो के रब तो अनू प्यार करन लगपवे रब तो अनू अपनालवे रब तो अड़ता अनुवाद करे जे विशाल द्रिष्टी नल वेख्या जाये ता नानक ने रब नू उनना प्यार नहीं कीता जिनना रब ने नानक नू कीता जिसनू नानक प्यार कर दे हनू रब हो जन्द है जिसनू रब प्यार कर दे हनू नानक हो जन्द है हर अर्दास तन्वादी पावना विचों उप्च दी है अर्दास विच सिर्चुकदाईता है जोदो दी देहलीज दिस दिये जोदो दी देहलीज दिस पवेता हर अदा ही अर्दास बन जान दिये अजय ये वस्था वेच, हर द्रखत वेच्चूं, हर चाड़ी वेच्चूं, हर बद्दल वेच्चूं, हवामा वेच्चूं, हर किसे वेच्चूं, ओ विखाई दें लग पेंदा है जीवन समुच्ची मानव जाती दा सांजा सुपना है असी जो कुछ हाँ, ओ जो कुछ असी सोच चुके हाँ, ओ दा नतीजा हाँ जे तुसी सब कुछ जान दी होता हैरान होन दी पर संता नहीं मान सकोगे तो अड़े विच तानवाद करन दी बिर्ती नहीं हुएगी तानवादी पावना तो बिना जीवन दे किसे भी खेतर वेच जित अतिहार दोमे निराश कर दिया हान उदास सते निराश व्यक्ती बिमारियानों जल्दी ग्रैन कर दा है बिमारी कोई भी होवे, असी ओदों ता करूग नहीं हो सकते जदों ता कसी अपने आपना लेक सुर हों ले, गुसे नूं मौफी नाल, हंकार नूं संजम नाल, पक्खंड नूं सादगी नाल ते लालच नूं संतोख नाल जितन लेगे जितन दा गुण ते खास्ला उदों तक नहीं उपजेगा, जदों तक सादिविच कुद्रत प्रतित अनुआदी पावना नहीं उपजेदी वेखिया गया है कि असी अशान्त हों कारन ही इच्छामा गर्देयाँ ते इच्छामा कारण ही अशान्त हुझदेयां इच्छामा सरीर नल्स बंद रखती हैं, जदके आतमा दी कोई इच्छा नहीं हूंदी सरीर परिशान्त यह शान्त हुँदा, ओदो हुँदा है जदो यह प्रेम करण दी था, प्रेम दी प्राप्ति लेतांग दा प्रेम दी व्याकरन दा पहला नेमी है कि प्यार कीतियां इंप्यार मिल दा है प्रेम दी कड़ी विच पोक मिट जान दी है प्रेम दी अन्होंद कारण ही मनुक जिन्दगी पर पोजन तबा कर दे रन दे है जेड़ी मां बच्चे नूँ बहुत प्रेम कर दी है वो बच्चा कट दुद पिन्द है, उसनू पता है कि दुद कदे भी पीता जा सकते है अजय बच्चे नू पवेखदा कोई पैनी हुन्दा जिस बच्चे नू मा प्रेम नहीं कर दी, वो रज्ज के विरुंदा रहेगा वो वद दुद पियेगा, उनू पवेखदा परोसा नहीं हुन्दा प्रेम ते दुद नाल रज्ज बच्चे दे सुमुच्चे मान वेच ते सरीर वेच्चों मुस्कुराहट दे रूप वेच ता नुवाद दा प्रड़्टावा हुन्दा शिकायती बिर्थी ता नुवाद दी विरुदिश बिर्थी है शिकायत लौन वाले ने ना इसा नू छड़िया ना सुकरात नू बक्षया ना मनसूर नू रेन दता शिकायत लौन वाले ता पाइक न ये दी भी शिकायत ला गए पर पाईक न ये ने न शिकाता शिकायतियां प्रती भी तान बाद परे अंदास चेक्या सी मेरे पाशार सारे मेदान अंदर ते थोई लावा कोई नजर आयाई नहीं जित्थे चोया पाणी तेरा मुँँ देसिया किसे गैर दे मुँँ बिच पाणी पायाई नहीं तो अड़ा दस्या तो अनू की दसा तुसी दुई दा पाठ पड़ाया नहीं जिन्ने किसे दे वो देरे दोस्त होनगे जानू ते शुपचन तक होनगे उन्नाई उसले संकीरन होचा ते कमीना बढ़ना ओखा हो जानदा है जे नियत ठीक होवे ता पउंचन वाले मन्जिल वाल पिट करके भी पहुंच जानदे हैं जे तो अडेचता अनवाद करंदी बिर्ती है ता तो अनूता अनवाद करंदी अबसरांदी थोड़ नहीं होएगी क्योंकि एक कुद्रद आसूल है कि जे लंगर अतुट वरतेगा ता चकन वाली संगत वी अतुट हो जाएगी संसार दी हर चीज अधूरी है संसार सुन्दर ही ताएं क्योंकि एस संपूरन नहीं जगत तमाशा दिल चस्पी ताएं क्योंकि ए दूरी बंद्यांदा नाटक है तर्ती नू सूरज दी लोड़े पर तर्ती नू सूरज दी तर्ती तो दूरी दी भी लोड़े संसार दी हर चीज वीच त्रेड़ है पर रोशनी इस त्रेड राएं ही यह अंदी है बुही बारियां रोशंदान आद कंदां विच वियोंतियां हुयां त्रेडा हुआं तानवाद करंदी बिर्ती होवे से कुद्रत्वानु ठक्कर नहीं दाएगी कदम कदम ते दौलतां विचियां नजरोंगियां मेरे एक मित्तर हन जिनादी शिक कायतां गिले शिक वान दी सूची कुछ वदेरी लम्मी है इक वरी क्यान लगे बहुत उदासां मेरे कुण कोई पूंजी ने मार जान बरे सोच दा हुआ इक होर मित्तर ने क्या के तुसी चंगे पलेव अपना एक गुर्दा वेच देव जिनी पूंजी तो अनुचाई दिये उस नालों दुगणी मेल जाएगी तो अडाईक गुर्देनाल स्रीठी चल्दा रेगा जिहोर पुंजी चाई दिये ता अपनी काखवेच देव त्या आननाल देखो ता कुदरत ने तो अनुकिनिया मेंगिया चीजा मुर्थवेच देतिया हुआ यहाल पर क्यों के तो अड़े विची शिकायतां करन दी बिर्थी है तानवादी पावना नहीं सो तुसी सफल नहीं हो रही तुसी उनने दुखी नहीं जिनना तुसी अपने अपनों दुखी दस दियो तानवादी बिर्थी विच्चो शक्ती प्रापत करो कई व्यक्ति केंदे हन जे मेरी आमदन दुगणी हो जाए ता मैं तानवादी हूँ मांगा अजय व्यक्ति अनु मेरा सुझाओ है कि जिना दी आमदन उना नलो दुगणी है उनना नु मिलके वेखलें कि वो परसान हन असी इसली परसान नहीं क्योंकि असी दूजय नलो देरे परसान होना चौन दे हैं कई व्यक्ति केंदे हन कि मैं ओ दो परसान हो वांगा जुदो मेरी तरक्षी हो जाएगी जुदो मैं मकान पालिया जुदो मैं बच्चे व्याद इत्याद अजय व्यक्ति कदी भी पर सान नहीं होनगे क्योंकि उना कुल जो कुछ है वो भी किसे पकों काट नहीं जदों तान्वादी होन दी पावना ना होवे तो कोई भी प्राप्ती संतुष्ट नहीं कर दी पचपन वेच मैं एक संत जी कुल जाया करदा सा पड़े अर्से पिछोना नाल पिछले मीने फेर मेल होया पर ओ उदास सन मैं उना नू पुछया तो अड़े इनने शर्दा लू हन फिर भी तुसी उदास क्यों उना दा उत्तर बड़ा अर्थ पूरन सी उना क्या शर्दा लू बेशमार मिले हन जग्या सू कोई नहीं मिले य इमेएदे आपक निराशन उकेंदे हन इमत्यान पास करन वले कई आय हन पर विद्यार थी कोई नहीं आया दुकानदार वी मयूस होके केंदे हन चीजां वेचन खरीदन वले बड़े आय पर कोई जया गाक नहीं आया जिस नाल बिना सौधा केते बिना तोले लेंड देन की इस्त्री दी परेशान होके केंदी है, सरी नुपो गण मले कई मिले, पर प्यार करन मला कोई ने बोड़िया। इस्त्री दी परेशान होके केंदी है, सरी ने बोड़िया। पती पतनी दी रिष्टे विच टिकाओ उती परोसा उपजी नी सकदा। जे तुसी किसे नुपो के तु जो आखिंगा में उविंग करांगा, उदी आखन दा अंदाज ही बदल जाएगा। वो इस परोसे कारणीक जिम्मेवार व्यक्ती हो निबडेगा। व्या विच्वी इवें हुन्दै। व्यानाल सानुं जीवन पर गल्लां करनले एक विश्वास योग साथी मिल जान्दै। जे पतनी दा परोसा बणेया रहता पती सारी संसार्दी विरोत ता केड़े मत्ः साहार लेंदै। कुझ प्रापत कर लेना, पामे पतनीदा परो साई के उनना प्रापत करना होए, उनना महत्त पूरन नहीं, जिनना महत्त पूरनोंनों प्रापत करंदी किरेया विचो लंगना होंदै. इह याद रखना भी बड़ा जरूरी है कि असी जो कुछ भी प्रापत कर देयां उस वेच साडे नाल जुड़े अनिक का व्यक्तियां दा उलेख योग योग दान होंदै सोना दा ता अन्वाद करना कदे भी नहीं पुलना चाहिदा ता अन्वाद ता अपने विरोध्यां दावी करनां चाहिदा क्योंके साडे विच महत्त पूरण विकास होना दे विरोध कारण ही योँदै जे संसार विच दुश्मन ना होंदे ता दोस्तां दी लोड ना पेंदी जे निर्पक होके सोच जावे ता साढ़े दुश्मन साढ़े नलसबंद बनाई रखन वास्ते साढ़े दोस्ता नालवी साढ़े बारे देरे सोच दे हैं दुश्मनी भी एक रिष्टा है, रिष्टा कोई भी हुवे, उस प्रती तानवादी होकी, असी उसनों अपने पक विच वर्थ सकते हैं। इक वरी साड़े पुगोल दे प्रफेसर साव नो इक विद्यार्थी ने पुछया, के तुसी कहन देओ के संसार्दी सारी अबादी पंजाब्च समा सकती है। मेरे एक डॉक्टर मित्तर हन, वो इक हाथ नाल वी ताड़ी मार सकती हन। उननु ताड़ी मारनली कदी वी अपना दुजा हाथ वर्तंदी लोड नहीं पै। वो जै डॉक्टर हन जिनादा हर मृष्ट उननादा दोस्त बन जान्द है। वो खली हत्था नाली दूजियां दी चोड़ी पार देंदे हन। वो हर मृष्टाउसारंदी दृष्टी नलवीख दे हन। वो द्वाई नलू बदे रहिम्मद देंदे हन। कई व्यक्ति उना प्रती तान्वादा प्रग्टावा करन ले ही जी रही हैं जपान वेच हर वपार दा उदेश गाक नू पर सन करना ते उदे तान्वादी योग होना है जपानी कंपनियानू अपने माल दी पदर उते नव देरे प्रोसा है कि कोई गाक किसे खरीदी चीज दा कोई दोश दसे ताव चीज वापस मंगे बिनाई नमी चीज मुफ्त दे देते जान्दी है एक जपानी वपारी ने दस्या के मिने बीट जान्दी हन कोई शिकायत करन वाला गाक ओन दिया जपानी वपारी केंदे हन गाक ओना चाई दै मुनाफा उदे पिछे पिछे आर्या हुन दै इमी उन दा असूल है के गाक नुपर सन कीते बिना उदे तानवाद दे योग होए बिना वपार वेटे विकास नहीं कीता जा सकता ए असूल जीवन दे हर वट अंदरे दे लगू क सकते तानवाद दी मुडली बिर्ती ते पावनकुदरत प्रती तानवादद दि खुलारे विक्छों उपच दी है कुद्रत स्यान पांतों मुक्त पोले पंदा क्रिश्मा है इही पावना माप्यां प्रती तानवाद विच परगठ हुन्दी है जड़ी विकास करदी होई गुरू ती अध्यापक प्रती तानवादा रूपतान करलेंदी है गुरू सानू राबदा दिदार नहीं करवांदी उता साड़े रस्ते दियां रुकावटान दूर करदेंदी हान अध्यापक सानू ज्यान नहीं देंदा उसानू अपनिया ज्यानता तो जानू करवादेंदे गुरू सानु अपने अंदरली नूर नाल परबावित करदे जदो के अध्यापक सानु बारली संसार बारी ज्ञान दी परकाश नाल मलू मल करदे गुरू ते अध्यापक विचकार अंतर नूर ती परकाश तांतर है गुरू सानु सारे अनुशासना तो पार ला जान दा है जदो के अध्यापक सानु स्वैकाबू दे मंडल विच परवेश करवान दा है गुरू सानु अपने ज्ञान नाल निवाज दा है जे अध्यापक अपने ज्ञान दी हों में तो मुक्त हो जाए तो गुरु हो दिबढ़दा है अध्यापक दी उच्तम अवस्था गुरु होन दी पहली अवस्था है विद्यार्थी कई टंगान अल अपने अध्यापका तो लाब उठा सकते हैं पर इसलिए जरूरी है कि विद्यार्थी विद्यार्थी होवे ते अध्यापक अध्यापक होवे विद्यार्थी वलों लाब उठाउन दे कई टंगहन जवे नमस्कार करके अधेश दियोडी करके जग्यासा प्रगटा के सेवा करके ते आनल सुनके ते तानवादी होगे अध्यापक पारस है चुम्बक है जदों के विद्यार्थी दिस्थिती लोहे वली है तानवाद दा जजबा इना तीवर होना चाईद है कि लोहा पुकार उठे कि हुण मैं पारस बिना रह नहीं सकता हुण मैं चुम्बक बिना जी नहीं सकता जदों तके में नहीं वाप परता विद्याप्राप्ती तो सानु तसल्ली नहीं मिलेगी जिस अनुपात विच तानवाद दी पावना सोंगर दी जा रही है उसे अनुपात विच नास्तकता असंतुष्टता साड़ा मुकाबले दी बिर्थीती इर्खा बद रही हैं प्राप्ती दी निरंथर दोड सानु तानवाद करन दी वेल नहीं दे रही तानवाद दी पावना इस करके भी काट रही है क्योंकि पावना सची लगनते सची मेनत विच्चो उपजदी है तानवाद उदों ही संभव हुन्दा ज़दों मनुक परसान चित होए चिंता विच किरया हुआ अप्यक्ती तानवाद नहीं कर सकता वेख्या गया है कि जदों असी चिंतित हुन देया, तासी अपनी सदार मेनत दावी त्याग कर देनेया, ते एमें चिंता करन लेई समावदा लेन देया चिंता दा इलाज कम दा त्याग नहीं वदेरे कम है, दुख ते चिंता विच अक्सर जो कुछ साधे कोल हुन दे, उसनू पुल की, जो कुछ साधे कोल नहीं हुन दा, असी उसले विरलाप कर दे हैं अजो के मनुख कोल अपने लेई, चिंता मुसीबतां ते मुश्किलाँ पुजान लेई, वो देरे समाँ है, हार मनुख जिते उ है, वो थो नसन दा यतन कर रहे है, मनुख मनुख वांग विहार ना करन करके, बेच्चैन हुआ, मैंनू हरानी उन्दी है, कि जदो मनुख ज जीवन दे अर्थ, इस्तरी ते पुर्ष दुमाँ दे संजोग ना लूप जदी हैं, पर पुर्ष इकल्लाईन आर्थानू सिर्जन दी जिद कर रहे हैं, जिद कोई वी होवे, आनिकार खुंदी है, जिद्धी व्यक्ती हिंसक हुंदा है, फोजियानू पक पती सोच नाल जिद्धी बनाया जन्द है, जे फोजियानू अपने प्रवारान आनू वी छोड़ेया ना जाए, ता उन लड़नगे नहीं, उनानू जीवन दियां सदारन खुशियां तो विर्वा करके ही लड़ाया जा सकते, लड़ाई वीट सब तो पहला तान वादी पावनानू कतल क किता जन्द है, बाकी तबाही इस कतल दे पिछे-पिछे तुर दिया, तुर्क फोजाने संसार विट तबाही दिया नमिया उदारना स्थापत किती हैं, ते कई सब्यातावान जिमें मिस्री, युनानी ते रोमन सब्याता दा कान किता है, तुर्क का बारे पर सिद्द है के बाब जूद लड़ दे रंदे हैं, इना योद्यां दा सिर किसे अर्थ नहीं हुन्दा, सिर दा काम है सोचना, ये सोच नहीं सकदे, ये लड़ ही सकदे हैं, जे सोच सकदे हुन्दे तैना नू लड़न दी लोड़ी नी सी पैने, सिर दा बोज उतर जाननाल, इना दा तड νे तेरे बहादरी न लड़ दा तुर्का न remarkably कणने किसे दा तानवाद नहीं कहता किसे ने तुर्कां दा तुर्कां दे किदरे वी पर्शंसा नहीं हुई लड़ाकियां कौमान दा सुबाद तुरकां वालाई है तानवाद दी बिर्ती तो बिना व्यक्ती, परिवार, सुमाज दे कौम, आद किसे विच विकास नहीं वापरदा दुज्यां प्रती लापरवाई नाल, ना कोई रिष्टा उसारया जा सकते, नाईं तानवादे पावुप्च दे हां, नाईं कुझ चंगा सिर्जया जा सकते लगपग हर मनुखनू इस गाल दे चिनते हैं, के दुज्य उस बारे की सोच दे हां केवल मनुख ही अपनी आतस्वीरां खिच वाणदे, केवल मनुख ही अपनी शकल नाल असंतुष्ट है, केवल मनुख नोई अपने निगूने पंदा अइसास हुंदे यह एसास उदही हुंदे, जदोई कल्ला हुंदे, जाई कल्ला रह जानदे जीवन दी एक वास्त्विक्ता है के मित्रा आते सनेग्यादे बड़े ताने बाने बिना तो अड़ी परसंता ना संभव हुन दिये ना ये किसे लिखे लग दिये ए ताना बाना तानवादी पावना तो बिना उस्सर नहीं सकदा पर सन व्यक्ती लड़न विले लड़दे हन अड़न विले अड़दे हन पर बदलन विले बदलदे वी हन पर शंसा करन विले पर शंसा वी करदे हन जे दुश्मन वी दाद देन दे योग होए ता दाद वी दिन दे हन जदों कोई व्यक्ति अपने आप नल नराज हुन्द है ता उं हर किसे नल नराज होई जान्द है वड़े शेहरां दे लोग कांदे मुकाबले चोटे शेहरां दे लोग कट नराज हुन्द हैं ते कट बैस कर दी हान। क्योंकि उना ने काम भी करना हुं दैre, ते काम भीच सहःयोग देन काम भी करना हुं दै। कैंदी हन जो देर रेह्या है ओधा देना ही उस चीजनो मुल्वान बना रहे हैं। इसली ही ओधा तानवात करो। हनेरी विच जा हड विच कुझ वी देन दी सम्रता नहीं हुंदे, सो कोई वी ना इना दी ऊढ़ीक करदे, ना तान्वाद करदे रबने जीनू तबा करना हुंदे, ओदा अपने आप वेचो प्रोसा खोलेंदे ते रबने जिनू बुनावना हुंदा है उस्वेच तानवाद करन ते तानवादी हुनदा गुण पुजा देंदा है निंदा दी हद हुंदी है तानवादी कोई हद नहीं हुंदी तानवाद सारियां हद्दां सरहद्दां तो पार जानदा ही लवसीला है ये सारे जिंद्यांदी संजी कुंजी है असी तानवाद करके परसान नहीं हुन दे परसान हून करके ये असी तानवाद कर दें तानवाद